नमस्कार, आज का वीडियो बहुत खास होने वाली है, तो स्वागत आपके अपने चनल Pharma Origin 2.0 पे, आज का टोपिक है Hypertension, आप सोच रहे होंगे यह Hypertension क्या है, आम तोर पे हम लोग इसको BP के नाम से जानते हैं नहीं, Blood Pressure, यह एक नॉर्मल टर्म है, Blood के द्वारा भैसल पर Hypertension इसको कहते हैं, तो एक्ट्वल में इसमें प्रोब्लम यह होती है, आप किसी डिलेवरी पाइप के मुझ को थोड़ा सा चीप दो, तो वो क्या होगा, इसमें पानी भर जाती है, प्रेसर बढ़ जाता है, जदा दूतर पानी प्रेसर में फेकता है, वही रिजन होती है ह वो क्या होता, उसका लियूमें साहिज जो होती है, ब्लट भैसर की, वो लियूमें साहिज क्या होता है, सिकूर जाता है, वाइस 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 हो जाती है, अजब ब्लट जो पास कर रहा है हमारी बोड़ी से, हमारा ब्लट भैसर से, वो क्या होगा, जादा पास, जादा त से सिब्र गति से पास करेगा फुलोत तीजी से होगा क्योंकि जगह तो संकीleft हो गया जगह प्लट को प्रैसर लगाना पड़ेगा प्रॉर्टर ठाल लाई रुर्त यानि आर्टरी के दुआरा ब्लट कर लगा गया प्रेशर सिंपली नौन उस ब्लट अब समझते हैं कि हाइपर टेंशन कैसे होती है यह 120 बटे असी क्या है और सिस्टिलिक और डास्टिलिक क्या है तो समझे इसको 120 जो उपर वाला वैल्यू देखते हैं उसको बोलते हैं सिस्टिलिक सिस्टिलिक में क्या होती है हर्ट जो हमारा है वो कॉंट्रैक्ट करता है या में तो ब्लट भरा हुआ है तो जैसे ही एक बार 120 के स्पीड से जभी हर्ट सिकुड़ेगा तो इसको से लिक बोलते हैं तो इसके अंदर जो हब ब्लट भरी है वो ब्लट सारा आउट हो जाएगा और एरोटा के द्वारा पूरे और और में डिस्ट्रिबूट हो जाएगा लें क्या होती है कि वह हट्री रिलाक्स होता है रिलाक्स यानिकी इफ already ँरूत को थी में तो ऑलना शिकुड़ना को बोलते है सिस्टलिक और फैलना को बोलते हैं डास्टलिक और सिकुड़ना उसी को बोलते हैं 120 उपर भाला वैल्यू जो है जो एक सिस्टलिक है याने कि सिकुड़ रहा और असी जो फैल्यू है वह डास्टलिक याने कि वह फैल रहा है यही काम चलता रहता याने कि सिस्टलिक डास्टल प्रप्रेशर दे रहा है और और प्रोबहर फ्रेट हो जाएगी तो इसी को कहते हैं ब्लड प्रेशर हाइए अगर आपका बीपी 120 के स्पीड से सिकूड रहा है हर्ट रहा है तब तो बिल्कुल सही है आप स्वस्त हैं थोड़ा सब बढ़ सकता है 120-134-136 तक भी जा सकता है दोड़ धोप करने से दोड़ने से आप ओबर थींगिंग वर से हमारा हाट कभी-कभी धग-धग-धग-वर इस चलने लग युका है तो 120 बटे असी आज आज आप को किलियर हो गया होगा आप यह भी आप सीख गए होंगे की ब्लड प्रेसर को कैसे मेजर करेंगे जब लगाते है बन लगाता है जब कोई डॉक्टर तो देखता है वहां पर दिखा रहता है अगर 120 से उपर है वासी से उपर है समझ गंभीर है जब सब रहा है किडिनी की कई काम किया करता है बลड की इंप्यिोटी को फिल्टर करके urine में formation बना करके आउट करता है विल्टर करता है वह आप्जॉप करके साल्ट की … dużo करके और हमारा है यह किड्नी का जब sodium की मातरह बढ़ जाती हैं हमारी बोडी में तो वह क्या करता है बलड के भॉल्म को हाइ कर डेता क्या कि प्रेसर को करना को आउट करना नमक को आउट्ट करना कणीदिंदे रडजाब करकेल को पिसाब के द्वाराक अब बताइए कि जब कई तरीके से अभ्जाब नहीं करेगा स् competit यक भ gör कि घृती जाएगा ऑघंड प्रेशर हो जायगा है इस की तो पहली का इसा जोसे होती है वो है thyroid gland thyroid gland एक ऐसा gland है जो हमारे क्या करता है हमारे body के metabolic condition को control करता है ठीक है यह यहां पाई जाती है hyperthyroidism मतलब की thyroid hormone बढ़ जाना और hypothyroidism मतलब की thyroid का level कम जाना दोनों condition में आपको हैपको आपका hypertension बढ़ सकता है आपका pressure को बढ़ा सकता है अगर आपके thyroid hormone आपका कम है body में तो वह भी hypertension कर देगा और ज्यादा है तो भी hypertension को काज करेगा secondary hypertension का तिसरा point आता है एरोटा में क्या होती है हमारा blood जो हमारा heart है heart से एरोटा का काम है कि all over body में blood का supply करना अब क्या होते एरोटा के जो pipe है वह ही छोटा हो जाता है उसका size में कमी आती है जब बोलिए कि इतना size अगर इतना size है अगर कोई blood पास कर रहा है इतना हो जाए तो सोचिए कि जो blood का flow था उसमें तेजी आजएगा blood का फ्रोट से फ्लो करेगा और इसकी दिवार पर प्रेसर लगेगी बहुँ है हो जाएगा अगर आपका थाराइड प्रोबलम है बढ़ गया जाती है अब आते हैं रिस्क फेक्टर पर सबसे बड़ी वज़ाय इसी के वज़से आपको बढ़ जाता है और आप पहुं जदस ते सबब्सक्ति है तो किससे बड़ी वजया है पहले तो आप 65 हैं तो आपको है पंपेइंसन हो जाएगोगी पैहला दूसरी अगर आप अधिक मात्रा में निकोटिन लेते हैं दिन भर में चार बार आप से फूखते हैं तो आपके लंग्स को खराब करेगा और निकोटिन की मात्रा बढ़ जाने के वज़े से आपको ब्लड प्रेसर हाय हो जाएगा तीसरी आती है अलकोहल बहुत ज्यादा अलकोहल ले और पूरा चोमिन बर्गर पीजा खा रहे हो तो वो भी आपको हैपर टेंशन काज कर देगा अब आती है सबसे बड़ी बज़ा इतना भागदव लाइफ में 10 साल से लेकि 70 साल के जो बंदे हैं वो भी टेंशन से घिरे हुए हैं सब कुछ है फिर भी टेंशन किसी को नंब खराब अपने आपको कर रहा है तो सबसे बड़ी बज़ा है यारी कि मेंटरली प्रैस्र बढ़ना उसके बज़ा से भी आपका हाप काज कर सकता है और ऐसा हो रहा है यनि की बहुत ज्यद़ा आया है कि स्ट्रेस लेने से टेंशन लेने से ज्यदा लोग बी-पी का शिकार बन रहे हैं डाइटिंग ओवर एज हिस्टोरिकल प्रोब्लम स्मॉकिंग अल्कोहल एंड स्ट्रेस यह सारी जो होती है इसके दर से आपको है पर टेंशन हो सकता है आज के लिए इतना ही क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा इसमें आपने इस वीडियो में आपने जाना कि ह क्या होती है इसली क्या होता है 120 1289 क्या होती है इससे आगे हो जाने हो जाता है और आप मेंजर भी कर सकते अब से क्या है फैक्रीयों में बात करेंगे इंटीयां जैन Authenticist Agence यानले की क्योंके कर सकते हैं इसके लिए कौन से страх लगेई जो तेंकिए